जय हिंद। आज की इस वीडियो में जानेंगे कि Bihar का एक ज़िला है और उस ज़िला के प्रखंड के अंतर्गत जो है आ, पंचायत लेवल पर जो विकास मित्र का भर्ती आया हुआ है, तो आप सब जो है अप्लाई कर सकते हैं। अगर उस डिस्ट्रिक्ट के उस प्रखंड के अगर पंचायत से आप बिलोंग करते हैं तो आप ज़रूर अप्लाई करेंगे, ठीक ना। तो उसका जो नोटिफिकेशन आ चुका है, तो नोटिफिकेशन का जो है कंप्लीट जानकारी देखेंगे क्या क्या है उसमें, कब से डेट जो है अप्लाई करने का और क्या प्रोसेस है और उस नोटिफिकेशन को कैसे आप ऑनलाइन के माध्यम से डाउनलोड करेंगे। एक complete process step by step हम बताने वाले हैं। तो नोटिफिकेशन को डाउनलोड करने का प्रोसेस हम वीडियो के लास्ट में बताएंगे। तो सबसे पहले हम जो है नोटिफिकेशन को देख लेते हैं। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं आप, मेरे पास जो नोटिफिकेशन है ये नोटिफिकेशन है, जो जिला है वो गोपालगंज है और कार्यालय यानी कि अनुमंडल कार्यालय है हथुआ है और ये आम सूचना है, ठीक। और यहाँ पे जैसे कि देख पाएंगे ये जो भर्ती है ये जो है विकास मित्र, यहाँ पे जैसे कि देख पाएंगे, और ठीक ना। और ये जो भर्ती होने वाली है विकास मित्र का भर्ती है, पद का नाम विकास मित्र है और ये जो भर्ती होने वाली अनुबंध के आधार पर ये भर्ती लिया जाएगा। और यहाँ पे जैसे कि देख पाएंगे जिला का नाम गोपालगंज है और प्रखंड का नाम विजयीपुर है और पंचायत का नाम है जगदीशपुर। और यहाँ आरक्षण कोटि मतलब कि किस कोटि के जो है आदमी यहाँ पे अप्लाई यानी कि आवेदन कर सकते हैं। और यहाँ पे ध्यान रखेंगे ये इसी जिला के इस प्रखंड के इस पंचायत के जो भी निवासी होंगे जगदीशपुर, इसी जो है पंचायत के लोग जो है आवेदन कर सकते हैं। किसी दूसरे पंचायत के जो है उम्मीदवार यानी कि कोई दूसरी पंचायत के निवासी जो है इसमें आवेदन नहीं कर सकते हैं। और ये जो पद है विकास मित्र का है। और यहाँ पे जैसे कि आप सबने देख लिया कि कौन सा प्रखंड है कौन सा पंचायत है और इसका जो तिथि जो दिया गया है यहाँ पे जैसे कि देख पाएंगे विज्ञापन प्रसारण तिथि दिया गया है। और यहाँ पे देखिए संबंधित प्रखंड मतलब जो ये प्रखंड है ना विजयीपुर, निकाय में आवेदन प्राप्त करने की तिथि, मतलब आपको जो ये आवेदन करना होगा प्रखंड में ही जाके करना होगा। और इसका जो तिथि दिया गया है वो चौबीस जून से उनतीस जून रखा गया है आवेदन करने का। और जब आप जब आपका आवेदन हो जाता है तो मेधा सूची तैयार किया जाएगा और प्रकाशन किया जाएगा। उसका डेट दिया गया है यहाँ पे जैसे कि देख पाएंगे पाँच जुलाई। और मेधा सूची पर अगर किसी को आपत्ति होगा तो उसके लिए यहाँ पे जो है पाँच जुलाई से आठ जुलाई का डेट दिया गया है। और चयन सूची का प्रकाशन मतलब कि किसको किसको चयन किया गया है ऐसा सूची निकालेगा, जो कि यहाँ पे डेट देखने को मिल रहा है तेरह जुलाई को मिल रहा है। और नियोजन का जो पत्र वितरण होगा मतलब कि आप शपथ ग्रहण होगा, मतलब जिस दिन से आप अपना काम पे जा सकते हैं भर्ती आपके हो जाएगी, वो जो है यहाँ पे उन्नीस जुलाई आपको देखने को मिल रहा होगा। और यहाँ पे जैसे चयन हेतु योग्यता और शर्तें बताया गया है, ठीक है ना। तो ये तो हो गया आपका गोपालगंज का जो है गोपालगंज डिस्ट्रिक्ट का विजयीपुर प्रखंड के जो है जगदीशपुर जो है पंचायत में एक और जो है आया हुआ है गोपालगंज के किसी अदर जो है पंचायत के अदर जो है आपका हो गया, यानी कि अदर जो है आपका प्रखंड में हो गया। तो उसमें भी जो है यही है, यहाँ पे जैसे गोपालगंज सदर आम सूचना देख सकते हैं। और ये भी जो है पद है विकास मित्र का ही है। और ये भी जो है जैसे कि यहाँ पे देख पाएंगे विकास मित्र का ही जो है ये पद है। और इसमें भी जो है आपका भर्ती जो होगा अनुबंध के आधार पे ही लिया जाएगा।
और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो है आ, सेम डिस्ट्रिक्ट है, यानी कि गोपालगंज गोपालगंज, लेकिन यहाँ पे दो तक का प्रखंड है। और ये आप नोटिफिकेशन जब हम आपको वीडियो क्लास में बताएंगे, आप नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लेंगे, क्योंकि नोटिफिकेशन में ही जो है साफ साफ दिखाई नहीं दे रहा है, मतलब नोटिफिकेशन पूरा जो है क्लियर नहीं है। तो यहाँ पे जो है नोटिफिकेशन यहाँ पे लिखा है कुचाय कोट, शायद जो यहाँ पे कुछ मिटा हुआ लग रहा है, तो कुचाय कोट प्रखंड का नाम है, एक है थावे। और कुचाय कोट में जो है एक पंचायत का नाम है बखरी और है एक डेरवा, ये पंचायत का नाम है। इस पंचायत के अंदर जो यहाँ पे देखिए जाति आपको चमार यानी कि महिला और चमार सामान्य, इसके अंतर्गत जो भी आते हैं यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं, ठीक ना। उसके नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पे देखिए आवेदन प्राप्त करने की तिथि जो आपका आवेदन होगा वो चौबीस जो है जून से जो है उनतीस जून तक आपका होगा, यानी कि चौबीस जून 2024 से उनतीस जून 2024 तक। और इसका भी आवेदन देखिए, आवेदन का जो किस प्रकार से आवेदन होगा उसके बारे में जो है यहाँ पे आ, कुछ भी नहीं बताया है, ठीक ना, कि आवेदन ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा। तो अनुबंध के आधार पे नौकरी है नहीं वाला है, तो आप जो है आपको ये ब्लॉक में जाके ही करना होगा, जैसे कि इस वाले में बताया गया था कि संबंधित प्रखंड या निकाय में आवेदन प्राप्त करने की तिथि, मतलब आपका जो प्रखंड में ही जाके जो है आपका ये आवेदन मतलब कि आवेदन करना होगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे आवेदन अगर हो जाता है तो ये देखिए ये दूसरा नोटिफिकेशन है और ये दूसरे जो प्रखंड के दूसरे पंचायत के हैं, ठीक ना, लेकिन ये जो है आरक्षण ये जो जाति है वो सेम है। उसके नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पे देखिए मेधा सूची जो तैयार होगा वो यहाँ पे जैसे कि देख पाएंगे पाँच जुलाई को दिया गया है। और अगर मेधा सूची में किसी को आपत्ति होगा तो उसके लिए जो है यहाँ पे डेट दिया गया है पाँच जुलाई से आठ जुलाई दिया गया है। और चयन सूची जो प्रकाशन मतलब कि जो पब्लिश करेगा यहाँ पे जैसे कि देख पाएंगे आप सब, उसके नियोजन पत्र जो वितरण होगा और शपथ पत्र जो लिया जाएगा वो उन्नीस जुलाई को लिया जाएगा। और इसमें भी चयन हेतु योग्यता और शर्तें जो यहाँ पे नीचे की तरफ जो भी आप देख रहे हैं, ये सार ये इसमें जो भी लिखा गया है और इसमें जो लिखा हुआ है ये दोनों में सेम है, ठीक ना, जैसे कि आप सब यहाँ पे देख पाएंगे, ठीक ना। तो ये जो है नोटिफिकेशन है आपका विजयपुर प्रखंड का, तो इसमें दो तरह दो पेज आ जाता है आपको, ठीक। लेकिन पहले वाला में जो है यानी कि एक और जो है जिसमें आपका दो प्रखंड आता है, इसमें जो है जैसे कि दो पेज के बाद एक और पेज आता है, जैसे कि यहाँ पे आप सब देख पाएंगे बिहार महादलित विकास मिशन और विकास मित्र नियोजन हेतु आवेदन पत्र। तो यहाँ पे देखिए ये आवेदन पत्र है, मतलब फॉर्म है, ठीक ना। तो यही फॉर्म जो है आपको निकाल करके इसमें सारा चीज़ जो है फिल करके जो है आपको कार्यालय में ले जाके जो है यानी कि आपका जो प्रखंड जो है प्रखंड से भर्ती निकल के आया हुआ है उसमें जाके आपको जो है जमा करना होगा। तो इसमें देखिए जैसे कि देखिए यहाँ पे जो कुछ डिटेल आपको फिल करना होगा, इसमें फोटो लगाना होगा, अपना पर्सनल डिटेल सारा चीज़ फिल करना होगा, ठीक ना। उसके बाद देखिए यहाँ पे भी प्राप्त मतलब जब आप जमा करेंगे तो विकास मित्र नियोजन की तरफ से जो प्राप्त रसीद मतलब आपको ये कटिंग करके आपको देगा, ठीक ना, रसीद जिसको आप बोल सकते हैं। तो ये जो है इसमें धुंधला टाइप का है, मतलब पूरा तरीका साफ और क्लियर नहीं है, ठीक ना। तो ये एक ही में है, मतलब हो सकता है कि ये सेम जो है आ, हो सकता है कि सेम ही जो है फॉर्म जो है आ, दोनों में लगे। लेकिन आप जो है क्या करिए कि अगर आप भरना चाहते हैं, इच्छुक हैं इनके लिए, तो इस पंचायत में आप चले जाएंगे और वहाँ पे हो सकता है कि अच्छी तरीका का फॉर्म आपको वहाँ पे मिल जाए, ठीक ना। तो अब चलिए बात कर लेते हैं नीचे में जो यहाँ पे इसका जो दिया गया था इस वाले में जैसे कि देख पाएंगे चयन हेतु योग्यता क्या होना चाहिए और शर्त क्या है ये देख लीजिए। तो यहाँ देखिए योग्यता जो कम से कम आपका जो मैट्रिक होना ही चाहिए और उम्र की बात करें तो उम्र जो है अठारह से जो है साठ वर्ष आपका होना चाहिए, ठीक ना। उसके बाद देखिए नीचे की तरफ आएंगे तो इसमें देखो बहुत सारा जो है बात बताया गया है। तो आप नोटिफिकेशन को हम डाउनलोड करने का प्रोसेस आपको बता देंगे, तो आप जो है डाउनलोड करके जो है पूरा तरीका से जो है पढ़ भी सकते हैं। यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट है हम आपको बता देते हैं। और ये प्रत्येक पंचायत और वार्ड क्लस्टर में महादलित जाति का बहुलता पहले से निर्धारित है, मतलब ये जो है इसी जाति के लिए निकला हुआ है, तो इसी जाति के लोग यहाँ पे भरेंगे, ठीक ना। उसके बाद देखिए यहाँ पे बताया जाता है कि आवेदक महादलित परिवार से होगा। पंचायत में जिस महादलित जाति की बहुलता होगी उस जाति का चयन किया जाएगा। मतलब कि जो भी पंचायत है उसमें जाति का अगर बहुलता मतलब ज़्यादा संख्या होगा उसका अभ्यर्थी का जो यहाँ पे चयन किया जाएगा। जिस पंचायत से विकास मित्र का चयन किया जाना है यहाँ के निवासी से आवेदन प्राप्त किया जाएगा। और ये बात ध्यान रखेंगे कि ये जो आप देख रहे हैं ना, ये पंचायत इसी पंचायत के निवासी होना चाहिए और इसी जाति के होना चाहिए, तभी जाकर आप आवेदन कर सकते हैं। एक और जो था इसमें, जैसे यहाँ पे देख पाएंगे, यहाँ पे दो पंचायत है, बखरी और एक डेरवा, तो इसी पंचायत के जो है निवासी होना चाहिए तभी आप आवेदन कर सकते हैं। और इसमें भी जो है सेम है, मतलब कि दोनों का जो ये चयन हेतु योग्यता और शर्तें जो है ना दोनों का सेम है, यहाँ पे इसमें कुछ भी अंतर नहीं है। तो इसमें जो साफ साफ दिख रहा है उससे में से हम आपको बता देते हैं। उसके बाद देखिए मैट्रिक या फिर जो है आ, मैट्रिक या समकक्ष मतलब सर्वाधिक प्राप्त अंक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थियों की जो है मेधा सूची के आधार पर किया जाए। ये मेधा सूची जो बनेगा ना तो मैट्रिक में जिसका ज़्यादा अंक रहेगा उसके अनुसार से यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं। अधिक संख्या में आवेदन प्राप्त, यानी कि जब ज़्यादा संख्या में अगर आवेदन प्राप्त होता है तो मैट्रिक में जो जिसका ज़्यादा अंक रहेगा उसी अनुसार जो अभ्यर्थी का चयन होगा, यहाँ पे भी आपको ध्यान रखना होगा। और यहाँ पे देखिए समान मेधा अंक रहने पर, मतलब कि अगर समान अंक हो जाता है, मतलब दो व्यक्ति है जिसका सत्तर सत्तर परसेंट में है, तो वैसी स्थिति में जो उम्र के अनुसार जो है परिमर्थादि, मतलब किसको उम्र के अनुसार यहाँ पे जो है चयन किया जाएगा, ठीक ना। उसके नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पे देखिए कि ऐसा हो सकता है कि जिस भी जितना भी लोगों ने यानी कि वहाँ के लोग निवासी आवेदन किए हैं उनमें से कोई भी मान लेते हैं कि मैट्रिक पास नहीं है, कोई भी व्यक्ति मैट्रिक पास नहीं है मान लेते हैं, तो वैसी स्थिति में जो है चयन का जो प्रोसेस रहेगा वो रहेगा नॉन मैट्रिक, नौवीं पास, आठवीं पास और सातवीं पास, लास्ट में छठा और पाँचवीं पास, ठीक ना। तो यहाँ पे नॉन मैट्रिक मतलब उसको हम बोल सकते हैं मतलब जो कि मैट्रिक एग्जाम में बैठा है, ठीक ना, मैट्रिक एग्जाम में बैठा है, भले ही वो पास नहीं हुआ हो, अलग वाली बात है, लेकिन मैट्रिक एग्जाम में बैठा, नॉन मैट्रिक उसको बोल सकते हैं। और नौवीं पास मतलब नौवीं पास है वो, दसवीं में नामांकन नामांकन लिया बट जो है वो आ, इस एग्जाम में नहीं बैठा या फिर जो है दसवीं में नामांकन ही नहीं लिया, उसका नौवीं पास बोल सकते हैं। और आठवीं पास तो हो ही गया, मतलब आठवीं पास किया, नौवीं में नामांकन नहीं लिया, एक सातवीं पास हो गया, सात यानी कि छठा और पाँचवा। तो यहाँ पे जो जो नॉन मैट्रिक है, मतलब जो एग्जाम में बैठा है, अगर एग्जाम में बैठा है तो इसका मतलब उसके पास जो है मैट्रिक का एडमिट कार्ड होगा। जैसे यहाँ पे देखिए कि नॉन मैट्रिक अगर है तो Bihar विद्यालय द्वारा जो है निर्गत प्रवेश पत्र मतलब एडमिट कार्ड जारी किया गया होगा, तो उस एडमिट कार्ड उसके पास होना चाहिए, तो उससे जो है उसको यहाँ पे डॉक्यूमेंट के तौर पे वो काम करेगा। और नौवीं पास है तो नौवीं पास के लिए भी जो यहाँ पे उसके पास जो है डॉक्यूमेंट होगा, ठीक ना। तो जो भी डॉक्यूमेंट होगा वो डॉक्यूमेंट यहाँ पे होगा। आठवीं और पाँचवीं के बीच में यहाँ पे बताया गया है कि जब आप पाँचवीं पास करते हैं या फिर आठवीं से नौवीं में नामांकन लेते हैं तो आपको जो है स्कूल के द्वारा से स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट मिलता है, जिसे अभ्यर्थियों से विद्या परित्याग पत्र भी बोला जाता है। तो ये जो आपसे लेगा ये है इसमें, ठीक ना। उसके नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पे देखिए महिलाओं के बारे में बताया गया है कि जब महिलाएं आवेदन करती है तो यहाँ देखिए महिलाओं के लिए शैक्षणिक योग्यता नहीं मिलने पर, मतलब देखिए ये जो आवेदन है, मतलब ये जो पद है विकास मित्र का मैट्रिक स्तर पर है। अगर मान लेते हैं कोई महिला आवेदन करती है लेकिन उनमें से एक भी महिला जो है शैक्षणिक मतलब मैट्रिक पास नहीं है, तो वैसी स्थिति में उनका जो चयन का जो प्रोसेस रहेगा, प्रोसेस ये है कि प्रोसेस यानी कि इसका जो शर्त है कि वो महिला जो है अक्षर आंचल योजना से क्या होना चाहिए, जुड़ी हुई होना चाहिए, या फिर स्वयं सहायता समूह के साथ जो है जुड़ी हुई होना चाहिए। इसीलिए जो है उसका जो इस तरह से जो उनका चयन किया जाएगा। इस प्रकार से महिलाओं से आवेदन प्राप्त अनुमंडल पदाधिकारी द्वारा योग्य अभ्यर्थी का चयन स्व मतलब कि इस प्रकार से अगर कोई आवेदन होता है तो जो ये अनुमंडल के पदाधिकारी होंगे उनके द्वारा जो मतलब कि उनके स्वयं के ऊपर निर्भर करता है कि किसे जो है चयन करना है। लास्ट में यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात बताया गया है, किसी भी परिस्थिति में विकास मित्र मतलब दो नोटिफिकेशन हम आपको दिखाए हैं और जिसमें कि गोपालगंज के अंतर्गत ही जो है तीन जो है प्रखंड आता है। एक प्रखंड है जिसका नाम है विजयपुर, जिसका एक गांव का नाम है, सॉरी प्रखंड का नाम है विजयपुर और पंचायत का नाम है जगदीशपुर। एक और जो है मतलब कि इसी डिस्ट्रिक्ट का जो है यहाँ पे एक है कुचायकोट और एक है थावे, मतलब दो पर तीन प्रखंड है, तीन प्रखंड में तीन गांव है। तो इस गांव के जो है निवासी ही जो है आवेदन कर सकते हैं, किसी और पंचायत के निवासी आवेदन नहीं कर सकते, वही यहाँ पे बताया गया है। किसी भी परिस्थिति में विकास मित्र का चयन उसी रिक्ति के पंचायत से ही किया जाएगा, मतलब जिस पंचायत में ये भर्ती आई हुई है उसी पंचायत के जो निवासी को वहाँ पे भर्ती में लिया जाएगा, किसी दूसरे पंचायत परिस्थिति में पंचायत के बाहर का आवेदन चयन नहीं किया जाएगा, ये बात आपको ध्यान रखना होगा। और यहाँ पे देख पाएंगे डेट जो है यहाँ पे दस जून 2024 को यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा। एक और जो नोटिफिकेशन है यहाँ पे जैसे कि देख पाएंगे, इसमें भी सारा चीज़ वही सेम यहाँ पे बताया गया है, नॉन मैट्रिक नवी, आप इसको डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं, दोनों में जो सेम बातें लिखा गया। और इसमें भी देखो जैसे कि यहाँ पे देखने को मिल जाएगा दस जून 2024 और यहाँ पे स्थान देखने को मिल जाएगा। इसी के नीचा में जो है आपको जिसमें दो प्रखंड है उसमें नीचा में एक फॉर्म आपको मिल जाते हैं, इसी फॉर्म को भर के जो है आपको आवेदन करना होगा। तो ये था जो है दोनों नोटिफिकेशन, जो कि इसमें जो भी इंपॉर्टेंट था मैंने आप सबको बता दिया। अगर आप गोपालगंज के इन तीनों डिस्ट्रिक्ट यानी सॉरी गोपालगंज इन तीनों प्रखंड में अगर आप आते हैं और प्रखंड के इन पंचायतों में आते हैं तो आप आवेदन कर सकते हैं।
तो चलिए अब बात कर लेते हैं इसको डाउनलोड कैसे करेंगे। डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको Official website पे आना होगा। Official website यानी कि आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हम दे देंगे और नाम है information and public relation department. यहाँ पे आने के बाद नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन मिलेगा लेटेस्ट न्यूज के जस्ट नीचा में ई एडवर्टाइजमेंट, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, ये आपके पास जो एक नोटिफिकेशन आएगा, मतलब एक पेज आएगा, ठीक ना। यहाँ पे आपको सबसे पहले टाइप सेलेक्ट कर देना है, टाइप, और उसके बाद यहाँ पे डेट सेलेक्ट करना है। आ, चाहे तो आप डेट नहीं भी सेलेक्ट करेंगे चलेगा, लेकिन आप कोशिश करें डेट सेलेक्ट कर लीजिए। दस, बीच में दस दिन का अंतर, मतलब मान लेते हैं यहाँ पे जो है आप जो है इसी महीना का, जैसे कि हम दस जून ले लेते हैं और इसमें पंद्रह जून आज का डेट लेते हैं और इसमें रिक्रूटमेंट को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे सर्च पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपको, देखिए यहाँ इस वाला भाग में आपको रिक्रूटमेंट का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे देखिए पूरा रिक्रूटमेंट आपको लिखने को मिलेगा। यहाँ पे देखिए एक मिलेगा आपको, यहाँ पे देखिए गोपालगंज आ गया और जस्ट नीचा में एक नीचा में यहाँ देखिए गोपालगंज आ गया। तो इस दोनों के सामने यहाँ पे देखिए डाउनलोड का ऑप्शन मिल रहा है, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लेंगे और दोबारा से जो है चाहे तो आप घर में दोबारा से रीड कर सकते हैं अगर आप इच्छुक हैं भरने के लिए इच्छुक हैं, अगर आप उसी डिस्ट्रिक्ट के, उस प्रखंड के, उस पंचायत में आप हैं तो आप जो है फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो यही था आज का वीडियो। अगर किसी प्रकार का कोई दिक्कत हो वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए, और अगर इस वीडियो में किसी प्रकार का अगर त्रुटि अगर आपको दिख रही हो तो वीडियो नीचे कमेंट कीजिए, हम जो है अगली वीडियो में उसे सुधार करने का जो है पूरा प्रयास करेंगे। तो ये था आज का वीडियो, और वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद। Thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और जय भारत।